वेस्ट इंडीस के गिलाव बारत का ODIA स्कॉड भी आ चुका, टेस्कॉड भी आ चुका, लेकिन अब वेट है सिरफ T20 स्कॉड का और T20 स्कॉड से ये चीज़ कनफर्म है कि हार्दिक पांडय उस स्कॉड के, यानि कि उस T20 टीम के कप्तार होंगे और ये भी चीज़े कहीना क काफी हद तक वो लगातार क्रिकेट खेल रहे हैं और काफी बिजी रहते हैं क्रिकेटिंग स्केडिल काफी बिजी है उनका तो इस विज़े से उनको रेस्ट दिया जाएगा वर्कलोड मैनेजमेंट के चलते लेकिन को मौका मिलेगा टीटी स्कौाड में वेस्ट इंडिस के खिलाफ किन खिलाडियों को मौका मिलेगा क्या आई पील 2023 में जिनका प्रदर्शन बढ़िया रहा उनको एक चांस दि पर बताया है या कह सकते है यह बड़ी अपडेट है स्कौाड के मामले में कि अगले हफते हो सकता है टीटी स्कौाड का एलान अगर चीफ सेलेक्टर जो है उनको चुनने में कोई जो प्रोसेस है वो देरी लगती है लंबा हो जाता है प्रोसेस तो हो सकता है कि अगले हफत लेकिन जो अधिकारियों ने यहाँ पर भयान दिया है वो कुछ ऐसा है कि अभी T20 सीरीज का समय है तो यह मैतोपूर्ण है कि हम इस सीरीज के लिए सही टैलेंटेड खिलाडियों को चुने यह कहीं युवा खिलाडियों के लिए टेस्ट के तौर पर होगा और इसके लिए च करें चिफसरेक्टर को चुनने का प्रोसेस लंबा खिशता है तो T20 का एलान अगले हफ्ते किया जाएगा है और बिये ऑगले ही है कि यह पर जादा फोकस है इसलिए टीटोएंटी में हमारी बेंच की स्ट्रेंथ को परक्षने का समय है देखे यह बयान अच्छा है ठीक है आपने अपनी बेंच स्ट्रेंथ यहां पर सोच के रखिया आप उसको परकिये बहुत अच्छा है लेकिन जो है अभी फिलाल वंडे का समय में है वंडे वर्ल्ड कप आ रहा है इश्यक आप फूर्माट होगा तो उसके हिसाब से यहां पर त्यारी और फोकस भी फिर वंडे होना चाहिए लेकिन यूवा खिलाडियों की बात करी यहां पर विस्टीजाए कि अधिकारियों ने तो यूवा खिलाडियों कौन उब रखेसके उनको मौका मिलसकता है तीटीटी टीम और आपकी कर रहा है इस बारे में और तीममें यंवा खिलाडञ ऑई-कपंडस ने करें उसके के बारे में कमें सेक्शन बतायों हुआ चलाल अबी के लिए इसपपेश के श्मिक अने गाहिए मॉल्सhos झाल झाल